कहते हैं कि पिछले कुछ सालों में बॉलीवुड फिल्मों में काफ़ी बदलाव आया है। फिल्में पहले से काफ़ी बेहतर और ओरिजिनल बनाई जाती हैं। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि बॉलीवुड अब हॉलीवुड को भी टक्कर देने लगा है। लेकिन क्या भारत में हॉरर फिल्म्स को लेकर भी कुछ सुधार आया है? अगर आप Amazon Prime पर हॉरर ज़ॉम्बी फिल्मों की सूची तलाश कर रहे हैं तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 5 बॉलीवुड फिल्में जो Amazon Prime पर हैं और जिन्हें हम बेस्ट हॉरर की कैटेगरी में भी रख सकते हैं, जिन्हें आपको ज़रूर देखना चाहिए अगर आप डरावनी फिल्में देखना पसंद करते हैं लाइक मी, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। मैं गरिमा तोमर आपका दिल से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz की एक और नई वीडियो में। पहली फिल्म से शुरुआत करते हैं जिसका नाम है भूत। आज के तकरीबन 17 साल पहले रिलीज हुई राम गोपाल वर्मा की भूत को भारतीय सिनेमा की यादगार हॉरर फिल्मों में माना जाता है। इसीलिए जब सालों बाद धर्मा जैसा बड़ा प्रोडक्शन हाउस विकी कौशल जैसे समर्थ कलाकार के साथ इसी शीर्षक वाली भूत लेकर आया तो दर्शक के रूप में आपको लगता है कि कुछ नया देखने को मिलेगा, और कुछ वैसा ही अनुभव दर्शकों को हुआ भी। ये फिल्म लॉकडाउन से पहले 2020 में थिएटर में रिलीज हुई कुछ आखिरी फिल्मों में से एक है। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है भानु प्रताप ने, जिन्होंने इस फिल्म के साथ अपना डायरेक्शन में डेब्यू भी किया। इस फिल्म की कहानी घूमती है शिपिंग अफसर पृथ्वी के इर्द गिर्द, जिसका रोल विकी कौशल ने निभाया, जो अपनी निजी जिंदगी में अकेलेपन से उभरने की कोशिशों में लगा हुआ है। तभी अचानक उसे खबर मिलती है कि समुद्र के किनारे एक बहुत बड़ा जहाज बिना किसी क्रू मेंबर के अपने आप आ पहुंचा है। पृथ्वी का बॉस, जो कि रिटायरमेंट की कगार पर है, जल्द से जल्द इस शिप से छुटकारा पाना चाहता है। ये फिल्म एक रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है, जब सालों पहले एक बहुत बड़ा सा पानी का जहाज बिना किसी इंसान के अचानक किनारे पर आ खड़ा हुआ था। इसमें तो कोई शक नहीं कि फिल्म का पहला डरावना सीन मुंह से चीख निकलने पर मजबूर कर देता है। विकी कौशल की निजी जिंदगी का जो पहलू दिखाया गया है, कहीं ना कहीं वो हमें आमिर खान की फिल्म तलाश की भी याद दिलाता है। दूसरे नंबर पर है the past. 2018 में रिलीज होने वाली the past एक हॉरर थ्रिलर फिल्म है, जिससे गगनपुरी अपने निर्देशन के करियर का भी डेब्यू कर रहे थे। फिल्म में युवराज पराशर, वेदिता प्रताप सिंह मुख्य किरदारों में नजर आए। इस फिल्म में एक जवां और अपकमिंग नॉवेलिस्ट की कहानी को बड़े पर्दे पर दिखाया गया। एक दिन उसे युवराज का फोन आता है, जो कि एक पब्लिशिंग हाउस का मालिक होता है। वो सिमरन से अपने एक आइडिया पर नॉवल लिखने के लिए कहता है। सिमरन अपनी छोटी बहन आलिया के साथ उनके लोनावला वाले बंगले पर भी जाती है। यहाँ आने पर दोनों बहनों को अतीत के कुछ गहरे राज पता चलते हैं। इस फिल्म को पीकॉक मोशल फिल्म्स ने प्रोड्यूस किया है। फिल्म की कहानी काफ़ी रोमांचक है और सस्पेंस आपको अंत तक फिल्म देखने पर मजबूर कर देता है। इसके बावजूद भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल तो नहीं कर पाई, लेकिन आप एक हॉरर स्टोरी देखना पसंद करते हैं तो ये फिल्म देख सकते हैं, क्योंकि डरावनी चीज़ें काफ़ी हैं इस फिल्म में।
नंबर 3 पर है 1920। ये कहानी शुरू होती है लंदन में रह रहे एक राजस्थानी राज परिवार के राजकुमार वीर सिंह और राजकुमारी शिवांगी की जिंदगी में आए तेज टकराव से। वीर के शरीर में एक बुरी आत्मा ने वास कर लिया है। निर्देशन और स्टोरी टेलिंग काफ़ी कमाल की है, इसीलिए हमारी लिस्ट में ये नंबर 3 पर आती है। शिवांगी इसके निवारण के लिए भारत आती है और जय सिंह गुज्जर से मिलती है, जो जादू टोना जानता है। दरअसल जय और शिवांगी एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, लेकिन शिवांगी की शादी कहीं और हो जाती है और जय उसे भूल नहीं पाता। भारत के प्राचीन तंत्र मंत्र विद्या का इस्तेमाल कर फिल्म को काफ़ी रोमांचक बनाया गया है। नंबर 4 पर आती है अलोन। बिपाशा बासु और करण सिंह ग्रोवर की फिल्म अलोन, जिसने दोनों को बॉलीवुड के hottest on screen and real life couple में बदल दिया, हमारी लिस्ट में चौथे नंबर पर आती है ये फिल्म। कहानी है दो जुड़वा बहनों की, अंजना और संजना। दोनों का शरीर जन्म से एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। दोनों बहन बचपन से ही एक दूसरे को बहुत प्यार भी करती हैं और एक दूसरे से वादा करती हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए दोनों एक दूसरे से कभी अलग नहीं होंगी। लेकिन सब कुछ तब बदल जाता है जब दोनों की दोस्ती होती है कबीर नाम के लड़के से। कबीर और संजना एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। अंजना को इस बात की जलन होती है क्योंकि वो भी कबीर से प्यार करती है। अचानक ऐसा कुछ होता है कि संजना ऑपरेशन करके अंजना से अलग होना चाहती है और इस ऑपरेशन में अंजना की मौत हो जाती है। अंजना की यादों से दूर होने के लिए संजना कबीर से शादी कर दूसरे शहर चली जाती है, लेकिन अपनी माँ की खराब तबीयत के चलते संजना को लौटकर वापस अपने घर आना पड़ता है, जहां मरी हुई अंजना का भूत उसे परेशान करने लगता है। अगली फिल्म है मछली जल की रानी है। फिल्म स्वरा के कंधों पर टिकी हुई है। ये फिल्म 2014 में रिलीज हुई थी। रांझना के जरिए खुद को एक बेहतरीन अदाकारा साबित कर चुकी स्वरा भास्कर ने निसंदेह बहुत ही बेहतरीन अदाकारी की है। उनके एक्सप्रेशंस पब्लिक को कुछ देर के लिए हॉल के भीतर डराते जरूर हैं। आयशा और उदय सक्सेना खुशहाल कपल होते हैं इस फिल्म में। दोनों मुंबई में रहते हैं। उदय एक प्राइवेट कंपनी में मैकेनिकल इंजीनियर हैं और वो अपनी वाइफ और एक 4 साल के बेटे सनी के साथ खुशहाल जिंदगी बिता रहा है। एक दिन जब वो दोनों एक पार्टी से घर लौट रहे होते हैं, तभी अचानक मस्ती मजाक के दौरान उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। आयशा की विंडो से टकराकर गाड़ी के ड्राइवर का दम निकल जाता है। इस हादसे से आयशा को गहरा सदमा लगता है। वो डिप्रेशन में चली जाती है। इस सदमे से आयशा को उभारने के लिए उसके पिता डॉक्टर अखिलेश त्रिवेदी, जो कि एक मनोवैज्ञानिक डॉक्टर हैं, पूरी कोशिश करते हैं लेकिन नाकाम रहते हैं। इस बीच उदय के बॉस उसे वर्षों से जबलपुर में बंद पड़ी फैक्ट्री को खुलवाने की जिम्मेदारी सौंपते हैं, जिसे उदय ये सोचकर स्वीकार कर लेता है कि जगह बदलकर शायद आयशा भी ठीक हो जाए। जबलपुर पहुंचने पर उदय अपने काम में बिजी हो जाता है और आयशा बंगले में अपने बेटे के साथ दिन भर अकेले रहने लगती है। आयशा को घर में किसी अनजान शख्स की मौजूदगी का एहसास होने लगता है। उसे घर में परछाइयां दिखने लगती हैं, जिससे उसका डिप्रेशन कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके बाद क्या रुद्र आयशा को बचा पाता है? आयशा के पड़ोस में रहने वाला मनोहर गुप्ता कौन है? आयशा की फैमिली को ही प्रेतात्माएं क्यों परेशान करती है? यही फिल्म की कहानी है, जिसका खुलासा फिल्म के अंतिम 15 मिनट में होता है।
दोस्तों, क्योंकि लॉकडाउन के कारण हर कोई अब अपने घर पर ही है, इसीलिए ये स्वाभाविक है कि आप OTT platform पर कंटेंट देख रहे होंगे। हॉरर फिल्मों को सशक्त बनाने के लिए जिस तरह के कंप्यूटर ग्राफिक्स का इस्तेमाल इन फिल्मों में किया गया है, वो इस डिकेड में काफ़ी बदलाव लाई है। तो अगर आप हॉरर फिल्मों के शौकीन हैं तो आप ये सारी फिल्में ज़रूर देख सकते हैं, बिल्कुल भी आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, काफ़ी एंटरटेनमेंट होगा आपका। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.